नमस्कार, मैं रतन सेन भारती। आज हम बात करेंगे एक जनवरी से होने वाले बदलावों को लेकर। धीरे धीरे करके साल 2023 हमसे छूटता जा रहा है। कुछ घंटे के बाद आपसे और हमारे जीवन में एक नए साल की शुरुआत हो जाएगी। नए साल के आगमन के साथ ही व्यक्ति अपने जीवन में कुछ नया, कुछ अच्छा करने का सोचता है। साथ ही साथ पिछले कुछ कार्य बाकी रह गए थे, उन्हें भी पूरा करने को लेकर विचार करता है। लेकिन आज के इस वीडियो में हम आपको ये बताने वाले हैं कि नए साल के आगमन के साथ ही हमारे और आपके जीवन पर इसका क्या असर पड़ेगा, क्योंकि हर महीने की आखिरी और शुरुआत में इस तरह के बदलाव देखने को मिलते हैं। तो चलिए जानते हैं नए साल में हमारे और आपके जीवन में किस तरह के बदलाव आने वाले हैं। मीडिया में चल रही खबरों की माने तो मोबाइल फ़ोन, सिम कार्ड और UPI को लेकर कुछ सख्त कानून लागू होने वाले हैं। तो चलिए एक एक कर जानते हैं विस्तार से। आईटीआर के लिए देना होगा ज़्यादा पैसा। अगर आप आईटीआर दाखिल करते हैं और आपने अभी तक नहीं किया है तो आप 31 दिसंबर 2023 तक जमा कर लें, क्योंकि वित्तीय साल 2022-23 के लिए जुर्माने के साथ आयकर रिटर्न फाइलिंग की लास्ट डेट 31 जुलाई 2023 तय की गई थी। अगर आप इस दिन भी दाखिल नहीं करते हैं तो 1 जनवरी के बाद आपको अपना जुर्माना के साथ आपको दुगना पैसा देना पड़ सकता है, इसलिए आप अभी से सावधान हो जाएं। बंद हो सकता है आपका UPI account. National payment corporation of India ने गूगल पे, पेटीएम और फ़ोन पे जैसे पेमेंट ऐप और बैंकों से कहा है कि वे अपना UPI आईडीज़ और नंबर को डीएक्टिवेट कर दें जो एक साल से ज़्यादा समय से एक्टिव नहीं हो। इसके लिए आखिरी समय 31 दिसंबर 2023 रखी गई है। आपको बता दें कि कंपनी की तरफ से इस तरह के कार्य इसलिए किए जा रहे हैं क्योंकि फ़ोन नंबर बंद कई बार दूसरे यूजर्स को भी जारी कर दिए जाते हैं और ऐसे में पैसे लेन देन को लेकर कई दफ़ा गड़बड़ियां देखने को मिली है। सिम कार्ड के लिए नया नियम। पिछले दिनों लोकसभा और राज्यसभा में टेलीकम्युनिकेशन बिल 2023 पास हो गया। यह बिल बहुत ही जल्द कानून के रूप ले लेगा। ऐसे में इस बिल में यह बताया गया है कि नए सिम कार्ड को लेने के लिए ग्राहकों को बायोमेट्रिक डिटेल देनी होगी। ऐसे में अगर आप बिना बायोमेट्रिक डिटेल के सिम कार्ड खरीदना चाहते हैं तो 31 दिसंबर से पहले यह काम कर ले, नहीं तो उसके बाद बायोमेट्रिक खरीदना होगा। बंद हो जाएगा जीमेल अकाउंट। गूगल ने यह भी बताया है कि वैसे जीमेल अकाउंट जिनका उपयोग पिछले एक या दो साल से उपयोग में नहीं है, उन्हें बंद कर दिया जा सकता है। ऐसे में अगर आपका कोई अकाउंट है जिसे आप इस्तेमाल में लाना चाहते हैं तो आप उसे एक बार ज़रूर एक्टिव कर लें, नहीं तो आपका यह अकाउंट बंद हो जाएगा। बैंक लॉकर कॉन्ट्रैक्ट साइन। अगर आप भी बैंक लॉकर की सुविधा उठा रहे हैं तो आपको जानना जरूरी है। आरबीआई की तरफ से जारी बैंक नियम के अनुसार बैंक लॉकर समझौता पर हस्ताक्षर करने की समय सीमा 31 दिसंबर 2023 निर्धारित की गई है। अगर कोई ग्राहक ऐसा नहीं करता है तो उसे अपना लॉकर खाली करना पड़ सकता है। इसलिए अगर आप बैंक लॉकर की सुविधा रखते हैं तो आपको इन बातों का ध्यान रखना जरूरी होगा। स्टॉक मार्केट में भी नॉमिनीज ऐड करना ना भूलें। अगर आप शेयर बाजार की दुनिया में अपना पैसा इन्वेस्ट किए हैं तो 31 दिसंबर से पहले आपको नॉमिनी ऐड करना जरूरी होगा। आपको बता दें कि सेबी ने डीमैट अकाउंट में नॉमिनीज को आखिरी तारीख 31 दिसंबर निर्धारित कर दी है। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आपका डीमैट अकाउंट फ्रीज हो सकता है। ऐसे में म्यूचुअल फंड के भी निवेशकों को नॉमिनी जोड़ना जरूरी है। ये थे वो नियम जो कि 1 जनवरी से आपके जीवन में प्रभावी हो सकते हैं और इसका असर आपके जीवन में पड़ सकता है।